जी हाँ दोस्तो आज मैं आपको जाल मुरी की रेसिपी बताने जा रही हूँ जो काफी टेश्टी होती है तो चल ये सुरू करते हैं इसके लिए मैंने एक बड़े बरतन का यूज किया है उसमें मैंने बारिक फाइन किया हुआ प्याज डाला है और टमाटर ये भी बारिक दाने इसे भी पहले मैंने रोष्ट करके रख दिये थे उसे भी डाल दे और ये है मेरे बिकाजी के सेव हल्दी रामस के आप उसे डाले और अगर सेव ना हो तो आप मिक्स्चर कभी यूज कर सकते हैं और ये है मेरे पपराइस दोस्तो जिसे मुर्मुरा भी कहते हैं मुर मिर्श पाउडर ताकि ये थोड़े स्फाइसी बने और कलर भी आए अब तीखा पन के अनुसार ले सकते हैं दोस्तो अब मैं एड़ कर रही हूँ इसमें इमली और गुड की चटनी दोस्तो ताकि ये काफी टेश्टी बने ये मैंने अल्रेडी घर में बना के रखे थी और अ पूती टेश्टी बनते हैं ये मुर्मुरे और स्वाद अनुसार नमक ले और इसे अच्छी तरह से मिक्स करें और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और ये आपको रेसिपी कैसे लगी ये हमें जरूर बताएं तो चलिए इसे अब मैं सर्ब करती हूँ बिल्कूल ही इस ट्रिट स्टाइल में दोस्तो ताकि ये बच्चे और बड़े को दोनों को काफी पसंद आए इसके लिए मैंने एक पेपर का यूज किया है इसे आप तिकोने आकार में मोड ले और इसमें आप अपनी जाल मुरी को भरे अच्छे तरह से फील करें और ये बच्चे को सर्प करें और बड़े को भी ये बहुत ही टेश्टी लगती है दोस्तो थांक यू